हेलो स्टुडेंट डिसाइट सिधी वेलकम बैक तो मैं चैनल एंड आज मैं आपको आज की क्लास में कराने वाली हूँ आप लोगों को बी एच यू के में हिस्ट्री के दो हजार उन्नीज का प्री एक्यों करेंगे कि हम जाए थे हम आज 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 की क्लास में मैंको 60 यहां सर बताने वाली हूँ तो चलिए अपने आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं किस तरिकी से क्वेसिन आपके एक्जाम में पूछ जाते हैं तो पुछा गया है which one of the following ages saw the first use of metal निमने लिकित में से किस युग में धातुओं का परियोग सर्वपथम पाया जाता है और आपके options यहां दे रखे थे पहलो अप्शन था प्रिस्टोरिक प्राचिल इतिहास तो स्टूडेंट इसकार निमें से किस युग में जंगली जानवरों एवं पौधों की पालतु बनाने क्या कार रहे है किया गया था तो आपके option दे रखे थे पूरा पाशान काल, मध्य पाशान काल, नव पाशान काल और तामर पाशान काल तो student इसका right answer है option number second, मध्य पाशान काल आगे बढ़ेंगे question number third की तरफ, next question है आप लोगों से पूछा गया है, the harpa civilization declined due to which likely factor, harpa सब्वेता का पतन की संभावित कारण से हुआ है, तो student इसमें चार option दे रखे थे, पहला option था, flirt, then earthquake, third option है, environmental degradation, चौथा है, invasion, तो student इस question में doubt है, because ये चारो ही reason के वज़े से harpa सब्वेता का पतन हुआ था, तो इसमें से आप लोगों को क्या tick लगारना चाहिए, otherwise आप इसका answer third लगा सकते हैं, लेकिन अगर हम देखेंगे, तो इसका अगर आप लोगों ने वज़े अंसर लगाया होगा, आपको माक्स जरूर मिले होंगे, क्योंकि इसका चारो के सारो option राइट है, और ये चारो के चारो reason है, हरपा सब्वेता का पतन का, तो इसका answer third आप लोग लगा सकते हैं, बाकि आप लोगों को क्या point of use है, वो मुझे comment करके जरूर बताइएगा, कि आपके इसाब से इसका answer क्या होना चाहिए, आगे बढ़ेंगे question number four की तरफ, the early Vedic age was based on, जो पूरवेदिक यूगिन जीवन का आधार क्या था, आपके option से gram सब्वेता, दूसरा था शहर, नगर या तोले, तो student इसका right answer है, option number A, ठीक है, option number A इसका right answer है, आगे बढ़ेंगे, इसका right answer है, option number A, gram सब्वेता, village culture, next question है, question number five, the best known source for the study in Mauryan history is, Mauryakali नितिहास का सबसे अच्छा श्रोत क्या है, आपके option थे, हर चरीता, मिली नंद पनहा, गोडवाहो, या, फिर last option है, अर्थसास, तो इसका right answer था, option number four, अर्थसास, ठीक है, डीस का correct answer है, question number six की तरफ चलेंगे, the first royal inscription in India were issued by, जो भारत वर्ट के सरवपतम राजी की अभिले किन के थे, तो इसका right answer है, student option number four, अशोका, ठीक है, clear हो गया, इसका correct answer क्या है, option number four, next question is, question number seven, where did Gautam Buddha gave his first servant as, Gautam Buddha ने सरवपतम उपदेश, जो अपने किस स्तान पे दिया था, तो student इसका right answer, option number four, सारनाथ में, clear, आगे बढ़ेंगे, next question की तरफ, question number eight कह रहा है, which गुपता केंग, had an ideology, has inscribed on an asokan pillar, गुपता बंस के किस राजा की प्रसिस्ती इलाभात, अवस्ति असोक के स्तम अभिलेग पर, उत्रिकन है, तो आप लोगों का right answer, यहाँ, आपको option दे रहा है था, चंद्रगुपत, second, समुंद्रगुपत, रामगुपत या घडोत कश, तो स्टूडेंट्स का right answer, तो option number second, समुंद्रगुपत, next question है, question number nine, which सत्यावाना किंग, name is mentioned in the गिरनार inscription, तो आप लोगों से यहाँ, पुछागे सत्यावाना बंस के किस राजा का नाम गिरनाक के अभी लेक में चर्चित है, तो स्टूडेंट्स का right answer, option number one, गौतमी पूत्र, तो गौतमी पूत्र कौन था, तो वो थे, रूद्रदामन, ठीक है, इसका right answer क्या है, रूद्रदामन, तो option में आपके आगे जाके यह भी उसकता है, इसलिए यह भी याद कर लेना, next question है, question number 10, which is the most famous of medieval north eastern Indian dynasty, निम्मेलिकित में से उत्री पूर्व भारत का कौन सा साही वन सबसे प्रसिद्ध है, तो वो है, option number A, आहूं, now student, question number 11 है, कि निम्मेलिकित में से किसे वेदांक नहीं गा जाता है, तो इसका right answer था, option number second, लिपी, question number 12 है, the grammar book included in संगम literature is, संगम साहित्य का वैकरन गरंज जो है, वो कौन सा था, तो आपके options दे रखे थे, तो इसका right answer है, option number third, तोल कपियम, okay, question number 13 कह रहा है, the work चाचा नामा was translated by चाचा नामा के अनुवादक कौन थे, तो इसका right answer था, option number D, अबू बक्र कूफी, okay, फोर्थ रसका last answer सही है, अबू बक्र कूफी क्या थे, इसके translator थे, आगे बढ़ेंगे, question number 14 की तरफ, question number 14 कह रहा है, निमने में से कौन सा स्तल सेलार से चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है, तो यह आप सभी जानते है, भीम बेट का जो एक क्या है, पैलियोलिथिक साइट है, ठीक है, और भीम बेट का में क्या है, एक हम लोग केप्स के बारे में पढ़ेंगे, जहाँ पेंटिंग क्या है, वागी, फेमस है, जहाँ पुरा पाशान काल भी कहते है, आगी पढ़ेंगे, कोशन नमबर फिफ्टीन की तरफ, ता सिक्स्टीन महा जनपत वर मैंशन इन विच बुद्धी सोर्स, किस वोद्स रोत में, सोला महा जनपतों का उलेक है, आपको आप्शन दे रखी थे, दीरगी निकाए, नेक्स्ट है, मंजीगम निकाए, या अंग निकाए, क्लियर, कोशन नमबर 16 की तरफ चलेंगे, कोशन नमबर 16 कहा रहा है, चंड पदोक्त किस महा जनपत का सासत था, अंग का, मगत का, कंबोज का, या अवंती का, तो स्टुडेंट इसका राइट अंसर तो आप्शन नमबर 4, नेक्स्ट कोशन है, कोशन नमबर 17, त चारो वंडनम का जो परथम उलेक है, वो कहां मिला था, तो इसका राइट अंसर ता स्टुडेंट अप्शन नमबर 4, पुरुसुक्त रिगवेद, नेक्स्ट कोशन है, कोशन नमबर 18, विच्च ब्रिटिश ऑफिसर डेसीपेड ब्रहमी और खरोश्ती स्क्रिप्ट आफ कंस्क्रिप्शन, किस ब्रिटिश अधिकार ने अधिकारी ने असोग के अभी लेकों में पर्युक्त ब्रहमी और खरोश्ती लिपी को पढ़ा था, तो वो थे स्टुडेंट जेम्स प्रिंसिप, सेकंड ऑप्शन या पे राइट अंसर है, तो स्टुडेंट दुबारा जील के जीनो द्वारा का उलेक मिलता है, और आपके ऑप्शन थे बीतरी, उदेगीरी, जूनागर या मंदसोर, तो स्टुडेंट इसका राइट अंसर है, जूनागर, ऑप्शन नमर थार्ड आप लोगों कहां पर करेक्ट आंसर है, कोशन नमर ट्वेंटी की तरफ आगे बढ़ेंगे कोशन नमर ट्वेंटी बन की तरह, स्टुडेंट बहुत जल्दी जल्दी करेंगे, ताकि वीडियो लंबीन और आपको मिझे सिक्स्टी क्वेशन कराने है, अभी जग सिर्फ ट्वेंटी हो, वीडियो पसंद आए, तो लाइक जरूर करना जादा शेयर करो, और स्टुडेंट की मदद करो, जिनने इन प्रिवेशन की जरूरत है, नेक्स्ट कोशन है, हुज रिगार्डे एट फर्स टितांकराज इन जैनिजम, जैन्द्रम में प्रथम टितांकराज किसे माना जाता है, तो आप सब जानते हैं किसका राइट अंसर है, ऑप्शन नाद को, क्लियर, नेक्स्ट है, विच्च सेक्ट वस प्रिपगेटिट बाइ नरायन, नेकार किस संपरदाय का प्रचार करते थे, तो स्टूडेंट इसका करेक्ट अंसर है, आप से पूछा जाता है, अलवर्स जो थे वो किसको प्रचार करते थे तो वो थे विश्नु वान को, वैस्ट नव को, ठीक है, बट यभी आप से क्या पूछा गया था, नियाराज का स्लिए आपको साइकिंड अंसर पॉइंट सही होगा, आगे पढ़ेंगे कोशन नमर ट्वेंटी थर्ड की तरफ, हूँ फांड डीड सत्यावाना डाइनेस्टी सत्वहान वन्स का सं कोशन नमर ट्वेंटी फॉर है, विच उफ दी फॉलएंग पेर इस नौट करेक्ट ली मैच जुड तो करेक्ट ली मैच यहां पर आप से पूछा है वो आपको बताना है, तो देखो पहरा जो है जैदेव गीत गोविन लिखी जोने बिल्कुल करेक्ट है, अबुल फैजल तो काली दास ने क्या लिखी थी, काली दास जो है वो किसमय लिखी थी, स्टूडेंट वो मिर्च कटेकम ने नहीं, विकरम आधित्या ने लिखी थी, तो इसलिए आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, ओप्शन नमर थर्ड, क्योंकि आपसे नॉट करेक्ट पूछ है, बाकी क बेस्ट कोशिन की तरफ कोशिन अमर 26 कोटर नमर 26 के रहा च्टूडेंट की इन दिल्ली सलतनात one silver tank was equivalent to दिल्ली सलतनात की एक चांदी का टंका जो है तंका जो किसके वरा कितनों के बराबर होज़त हो तो था 48 जीटिल के बरावर इसलिए इसका राइट आंसर था ऑप्शन नमबर बी कोशन नमबर 27 है अमीर कुश्रो कंपोज्ड हीस नू से फिर इन प्रेज ऑफ अमीर कुश्रोने नू से फिर किसकी प्रसंसा में लिकिती तो लिकिती भारत के प्रसंसा में इसका राइट आंसर था ऑप्शननमबर A में 29 की तरफ बढ़ेंगे the city of agra was founded by agra की जो city उसके संस्तापक कौन थी तो आप सबी जानते वो थे सिकंदर लोदी इसलिए राइट अंसर था है option number a question number 30 है which सुल्तान अफ दिल्ली सल्तना अज्यून टाइटल अफ सिकंदर सैनी सिकंदर सैनी का जो टाइटल है वो किसको उपादी किसको बिली थी तो वो थी अलाउद दिन खिल जी option number b यहाँ पर correct answer है आगे बढ़ेंगे question number 31 की तरफ 31 question कहा रहा है आपको दा मंगोल इन्वेडर कुतलुग ख्वाजा invaded इंडिया दूरिन दे रिजाइन ओफ मंगोल आकरमाण कारी कुतलुग ख्वाजा निकें किसके सासंकार में भारत पर आकरमन किया था इल्तुतमिष ने पलवन ने अलाओ दिन खिल जी के सामय पर यहां मुहमर बिन तुगलक पे तो उसका right answer is student option number 3 अलाओ दिन खिल जी question number 32 कह रहा है who built Atala Moscow of Johnpur Johnpur का Atala मज्जिद जो है वो किसने निर्मित कराया था तो वो थे इब्राहिम शा सरकी ने option number 2 आप लोगों का यहां पर राइट answer है आगे पढ़ेंगे question number 33 की तरफ question number 33 है the first turkeys conquered to cross Vidya Chal range परतम तुर्की विजेता जिसने विंद्या चल पहाडियों को पार किया था तो वो कौन था इसका राइट answer है next question है question number 34 who is the founder of 60 order in India जो चिस्ती order है उसका founder कौन है तो उसका राइट answer है student option number a मुएद्दीन चिस्ती ठीक है यहां पर पहला option आप लोगों का राइट है next question is question number 35 की तरफ बढ़ेंगे भामनी सुल्तानेज वास फाउंडेट बाइट बाहामनी सल्तनत की संचापक कौन थे तो वह थे अला उद्दीन भहमंशा तो आपका राइट answer तो option number a question number 36 कह रहा है पानीपत का बैटल हुआ था 1527 इसका राइट answer है बी ओप्शन सही है कानवा 1527 में हुआ था अब पानीपत का जो यूद्ध हुआ था वह था आप लोगों का 1526 में ओके 1528 में आप लोगों का चंदेरी का हुआ था बैटल और 1539 में आप लोगों का घागरा का यूद्ध हुआ था ओके तो इस चारों आप लोग जरूर याद रखना आगे बढ़ेंगे question number 37 की तरफ तो रियल नेम क्या था सेर्शा सूरी का तो इसका राइट अंसर है फरीद option number second question number 38 कह रहा है हुआ रोट हुमायू नामा हुमायू नामा किसने लिकी थी तो आप उसाब जानते है गुल बदन बेगम ने लिकी जिसके option number second इसका right answer है question number 39 है who among the following visit the akbar court तो निम्ने मेंसे कौन से अकबर के दरबार में आया था तो इसका right answer option number A Ralph Fish है जो अकबर के court में आय थी next question number 40 the silver coin of rupiah was issued by जो silver coin है जान्दी का जो सिक्का है रुपाई या सवरुपतम किसने जारु किया था तो वह किया था सेर सा सूरी ने तो option number second आप लोगों का यहां पर right answer है आगे बढ़ेंगे question number 41 की तरफ एक मिनट आपको पूरा questions भी दिखना चाहिए student तो next question है आप लोगों का मुगल emperor who paid attention to the supply of water through canal was मुगल बासा जिसने नहरों से जलापूर्थी पर ध्यान दिया था वो कौन थे तो वो थे अकबर option number first आपका right answer है question number 42 है सेख एहमद सिरहंदी was imprisoned by सेख एहमद सिरहंदी को कैद करवाया गया था तो किसने करवाया था तो आपके option से हुमायू ने अकबर ने जहांगीर ने यसा जहांगीर ने तो वो करवाया था जहांगीर ने question number 43 है student who among the following sons of औरन जेब sought help of Maratha against his father और अरन जेब के निमने बेटों मेंसे किसने अपने पिता की किलाव Maratha उसे साहता मांगी थी तो वो थे मुआज़म option number 3 आप लोगों का यहां पर right answer है next question is student question number 44 the state of Bharatpur was founded by जो भरतपूर के जो जाट राज्य के संस्तापक कौन थे तो वो थे सूरज मल option number 2 आप लोगों का यहां पर right answer था question number 45 है who among the following सिख गुरू स्टार्टिड दा गुरू मुखी स्क्रिप्ट निम्न में से सिख गुरू में से किसने गुरू मुखी लिपी लिखी शुरू किया था गुरू अर्जन ने गुरू रामदास ने गुरू अंगद ने या गुरू नानक ने तो student इसका right answer था option number C गुरू अंगद clear आगे बढ़ेंगे question number 46 की तरफ question number 46 है the first मुखल emperor who led the military expedition to बंगाल प्रतम मुखल सासा जिसने बंगाल का सायनिक अभ्यान किया था वो कौन था तो वो था बाबर option number A आप लोगों का right answer है आगे बढ़ेंगे question number 47 की तरफ question number 47 है आप लोगों का रजनामा फार्सी अनुवाद है किसका पंचतंत्र का रमायर का महा भारत का या गीता का तो students का right answer है option number 3 महा भारत का question number 48 है who among the following laid the foundation of Amrish sir नेमने में से किसने Amrish sir की स्तापना की थी तो वो किसने की थी गुरू राम बास ने clear आज यह पता नहीं स्टूडेंट सौरी कुछ प्रॉब्लम आ रहे थी बट अब करेक्ट हो गया तो आप स्टार्ट करतें next question की तरफ question number 49 की तरफ बढ़ेंगे question number 49 पूर कह रहा था कि आप लोगों का अवद राज्य के संस्तापक कौन है आपके options थे एहमस्या सफद रंग जंग साधत खा बुरंशा तो आपका option number 3 यहां पर right answer है साधत खान बुर्हानू मुल्क correct answer है आगे बढ़ेंगे question number 50 की तरफ दिवानाय कुल वोज दा इंचार्ज ओफ दिवानाय कुल जो है वो परभारी थे किसके तो आपका right answer है option number A revenue राजस विकी यहां तक clear हो गया student आगे बढ़ेंगे अपने next question की तरफ question number 51 दस question और करने है student आज की सीरीज में आज हम लोगो 60 questions अपनी class में discuss करने वाले हैं ओके आगे बढ़ेंगे question number 51 की तरफ question number 51 है आप लोगों का name the traveler who describe Varansi Kasi as the Athens of India in the field of education उस विदेशी आत्री का नाम क्या था जिसने वरानसी काशी के छेत्र में भारत का Athens कहा गया है तो वो कहा गया था बर्नियर को यहां पर right answer इसलिए आपका option number first question number 52 की तरफ बढ़ेंगे who were responsible in bringing impeachment proceeding against Warren Hastings governor general of Bengal in the house of Lord तो निंग बंगाल की गवर्नर Warren Hastings के खिलाव British उत्च सर्दन में महाभियोग प्रस्ताव लाने के लिए निमनलिकित में से कौन-कौन उत्तरदाई थे तो उसका right answer है option number is France CSA for Avon Dallas Okay, आगे बढ़ेंगे question number 53 की तरफ who was considered to be the liberator एक मिनट liberator of Indian press in colonial time निमनलिकित में से बारत के press मुक्ति जाता की रूप में किसको माना जाता है तो आपका यहां पे option थे Lord वेलिसली, जॉन, एडमेस, लॉर्ड लिटेन या चारलेस, मैटकाफ तो स्टूडेंट्स का right answer है option number 4 चारलेस, मैटकाफ Question number 54 है आप लोगों का who was first to use Hinduism in religious sense in his writing सरपथम किसने अपने लेखन में Hinduism, Hindu को अपने लेखन रूप में सामिल किया गया था ठीक है option number 54 देख रहे हैं हम लोग तो स्टूडेंट्स का right answer option number 2nd, राजा राम मोहन रोएने, question number 55 है, www.hunter commission of 80, 82, 80, 83 was associated with the progress of 80, 82, 80, 83 में लाया गया www.hunter, आयोग नेम में से किस विशे से जुड़ा हुआ था, तो student वो जुड़ा हुआ था, education से, education से, याने की शिक्षा से option number 2nd, या आप लोगों का यहां right answer तो 56 question की तरफ बढ़ेंगे, mention the Muslim movement that led demand for separate nation, separate nation for Muslim for the first time जिसमें सर्वपथम एक अलग Muslim देख की देश की जिन लोगों ने मांग रखी गई थी, इसमें से कौन सा अंदोलन उस टाइम पर हुआ था, आपके options है, वहाभी movement, देववन अंदोलन, अलिगर सुधार अंदोलन या Muslim league, तो option number 4 यहां पे right है, Muslim league हुआ था, student, question number 57 है, which one of the following was not a religious movement, निमें लिकित में से कौन सा धार्मिक अंदोलन नहीं है, तो अलिगर स्रिफॉर्म movement है, इसका right answer, जो की यह धार्मिक movement नहीं था, question number 58 है, who was the founder of the party called Indian Liberal Federation in 1998, Indian Liberal Foundation नावक संस्था की स्थाप्र 1998 में किसके दवारा की गई थी, आपके option है, SN Banner जी, Cesar Kumarda, Sarat Sarat Banner जी या हरीश मुखर जीश का right answer है, option number A आप लोगों का, आगे बढ़ेंगे question number 59 की तरफ, who among the following was associated the Hindu association of social organization, निमने में से कौन से हिंदू association नामक समाजी संसा से जोड़ा हुआ है, आपके option है, वीर सार वरकर, आत्मा राम, पंडियंग, एन जी, चंदरावाकर या एनिबिसेंट, तो student इसका answer आप लोग मुझे comment करके बताएंगे, किसका right answer क्या होना जीए, मैं आप लोगों कोई भी गलत answer नहीं देना चाहती है, तो इस question का answer आप लोग मुझे comment करके जरूर बताएगा, आगे बढ़ेंगे, आज के last question की तरफ, who coined the slogan, one religion, one caste, one God for mankind, मानव समाच के लिए, एक धर्म, एक जाती, और एक ईस्वर का नारास और पथम किस ने दिया था, तो student वो दिया था, नारायन गुरू ने, option number D, यहाँ पर right answer है, तो student यह, आज मैंने आपको कुछ total, कितने, पूरे total मैंने आप लोगों को यहाँ पे 60 questions करा दिया है, बाकी के 60 questions मैं आप लोगों को part 2 में कर रहा हूंगी, तो आज की वीडियो पसंद आए, तो वीडियो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर नहीं हो, चैनल को सब्सक्राइब करो, तकि आगे की वीडियो जब भी मैं अपलोड करो, तो आपके पास update मिल जाए, आज की लोगों कोई भी question में problem है, और जो मैंने आपको questions दिये हैं, किसके questions का answer आप मुझे comment करके जरूर बताईएगा, ताकि मैं आगे जाके इसको अपने description box में लिख सको हो, ताकि और भी स्टूडेंट्स को इसका answer पर चल जाए, आशा करते हो, आशा करते हो, आशा करते हो, आश करते हो, आशा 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 करते ह